हलो एवरीवन, आप सब लोग IIT JE 21 एक्जाम की पर प्रिशन कर रहे हैं और जैसे ही JE वर्ड आता है, हर एक का सपना होता है कि वो IIT से बीटेक करें या एटलिस्ट NIT से बीटेक करें, पर कई बार उसके परसेंटाइल कम होते हैं वज़े से कंप्रोमाइस करना होता है, अगर आपका ड्रीम IIT है, अगर आपका ड्रीम NIT है तो कंप्रोमाइस क्यों करना, याद रखिए जीतने और हारने वाले के बीच में कीवल एक छोटा सा डिफरेंस होता, जीतने वाला कभी रुकता नहीं और हारने वाला रुक जाता यानि अगर आपने कहीं पर भी कुट करा, इसका मतलब आप जीत नहीं सकते तो अगर आपने जीत की तैयारी की है, तो हारने के बारे में सोचना छोड़ दीजिए सवाल उठता है कि जब हम J.E. की preparation करते हैं तो क्या चीजे हैं जिसके वज़े से हम रह जाते हैं पीछे आज से पहले, मतलब पिछले साल के पहले कि अगर हम बात करें तो जब हमारे पास एक ही मौका होता था पर आज सोचिए हमारे पास J.E. के लिए at least 21 में चार मौके मिलें, दो J.E. होने के बाद, J.E. मेंस होने के बाद due to pandemic exam postponed हो गया है, हमें भी पता है कि अभी J.E. मेंस के exam में अलग वक 2-3 months है इन केस आपका percentile अच्छा नहीं बना, तो अब क्या करें, अभी आपके पास एक और मौका है, आपने paper भी दिया है, आपने paper देने के बाद उस paper को समझा भी है, कि कहां mistake होई है, फिर भी अगर आप अपने percentile को boost up नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या करें, इस session को ध्यान से सुन कहां, तो कहीं न कहीं हमारे साथ कुछ basic चीज़े हैं, जिन पर हमें work out करना है, जैसे ही J-E word दिमाग में आता है, हम सोचते हैं कि J-E मतलब, या कुछ बच्चे सोचते हैं कि J-E मतलब toughest exam, no, J-E का मतलब है एक ऐसा exam, एक ऐसा conceptual exam कि अगर आपने अच्छे से पढ़ाई किये basic से पढ़ाई किये, logics बना के पढ़ाई किये, तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप percentile अच्छा ना बना पाएं, यानि आपको सब को पता है कि अगर आपको IIT जाना है, इस means कि 99 percentile plus score करना है, कैसे करेंगे, number one, एक पढ़ाई करनी है, पहला काम, दूसरा testing करनी है, तीसरा उस test paper का analysis करना है, अब problem कहा होती ही, मैं बताता हूँ, problem एक जगे पर होती ही, हम test paper पढ़ाई भी करते हैं, test paper भी देते हैं, test paper के हमारे पास printed solution भी होती, कई बार उससे वो understanding develop नहीं होती, जो होना चाहिए, तो आप impetus क्या करने वाला मैं बताता हूँ, हम लोग आपके साथ, अभी म हम लोग क्या करने वाले हैं, वो बताता हूँ, number one, हम लोग आपके लिए JEE की test series लाएं, अब आप सोचेंगे कि test series तो बहुत सारी, फिर इस test series में और बाखी test series में difference है, difference है, आप जो test series देते हैं, उसमें आपको solution भी मिलता है, पर printed solution मिलता है, पर मैं आपके साथ live solution दूँ करेंगे, impetus गुरू कों से आप धेरो बच्चे जुड़े हुए हैं, ये जो three मैंने test series स्टार्ट किए से already कई बच्चे जुड़ गए, पर जो अभी नहीं जुड़े हैं, मैं कहूंगा आप जुड़िये, और पहले समझें कि problem area क्या है, जैसे mass में मैंने देखा है, मैं mass ल होते हैं, 25% question toughest होते हैं, 10 medium level के होते हैं, अब आपका selection में अगर toughest question पहले आ गया, तो आप ये जो 75% है ना इससे कई बार पीछे हो जाते हैं, सबसे पहले हमें 25% simple question धूणने हैं, then उसके बाद जो 50% medium level के वो अफिर time बचा, तो हम toughest question को जाएंगे, अगर हमारा selection अच्छा ये possible होगा, हमारे selection को question selection करने के बाद, हमें उसकी solving approach को develop करना है, तो impetus इसमें help करेगा, तो impetus आप सभी students के लिए एक test series जो already start हो गई है, आपके लिए उसको अभी भी join करने का मौका है, उसके लिए करना क्या होगा, केवल दो step follow करना, step number one, कि हमारी है आपको website पे visit करना, live. .impetusgurukul.com, आप इस पर जैसे ही जाएंगे, वैसे ही जब आपका live.impetusgurukul website खुलेगी, जो दिख रहा आपको, इसके बाद आपको free test series में जाना है, क्योंकि IIT का session है, free test series में आपको IIT super 30 test series दिखेगी, उसको आप click करिएगा, जैसे ही आप super 30 test series को click करेंगे, आपके सामने test series open होगी, उस test series के साथ साथ, आपको आप दो step क्या करना ही, जैसे यह होगा step number one, फिर आपको वहाँ पर register करना है, website पर, और साथ में एक link और दिख रहा होगा, वहाँ पर आपको एक form को register करना है, यह जैसे ही करेंगे, हमारी team आपको within one, two, three days, access दे देगी, और फिर आप test में test दे पाएंगे, आप इसमें test किस तरह से होगे मैं बताता हूँ, इसमें test topic wise होगे, जैसे आप इस platform को भी खोलोगे तो इसमें दिखेगा कि किस दिन कौन सा test कितने बज़े होना है, तो starting क्योंकि अभी time है, तो मैंने topic wise test रखें, तो आपका topics पहले एक एक करके cover और जिस दिन जो topic है, जैसे mass के test जो होंगे, वो Monday और Thursday को होंगे, okay, physics के test normally Tuesday और Friday को होंगे, chemistry के Wednesday और Saturday को, सबसे ज़्यादा problem होती है mass में, तो mass के जो test होंगे Monday और Thursday को, same day आपको evening में YouTube पर ही इसका live solution मिलेगा 7 o'clock पर, 7 o'clock कभी पर आपको solution मिलेगा, अब जब इसके solution को द देखेंगे, पहले test देना, test देने पर आपको ये पता चलेगा, कि आप कहां पर stand कर रहे हैं, जब analysis देखेंगे आप, तो आप समझ पाएंगे, कि आप अपने score को कैसे बढ़ा सकते हैं, यानि, आपके पास अभी भी मौका है, normally हमें questions मिल जाते हैं, solution मिल जाते हैं, पर उस का solution, जब क्योंकि हम कोई चीज सुनते हैं और देखते हैं, तो हमारी understanding कई गुना बढ़ जाती है, तो ये test series definitely help करेगी, अभी भी आपके पास मौका है, अच्छा मौका, अभी भी आपको पास IAT, जो होने वाला था अप्रेल में third, वो देने का मौका है, माई वाला भी postponed already हो चुका, आप सबको पता है, तो अभी भी हमारे पास दो IAT हैं, जिनको हम दे सकते हैं, तो now focus and start again, छोड़ना नहीं है, याद रखे, अगर आपने quit कर दिया, इस means, कि फिर आपका सपना जो आपने देखा है, वो कहीं न कहीं आप उससे compromise करना है, तो जीवन में कभी compromise नहीं क पास मौका है, time tough है, no doubt की pandemic condition है, but इस condition में अगर आप कुछ अच्छा कर गए, तो फिर normal situation में तो आपको कोई कभी पीछे छोड़ी नहीं सकता, क्योंकि आपको tough situation में भी जीना आ गया है, thank you, all the best.